Happy birthday to you.
नमस्कार, जय श्री कृष्णा, श्री राधे। बहुत स्वागत है आप सबका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। आपके साथ आपका एस्ट्रो फ्रेंड मैं हूं और दिनांक 7 सितंबर आप लोग का Happy Birthday, बहुत बहुत शुभकामनाएं, बधाइयाँ आप लोगों के इस जन्मदिन के पावन अवसर पर। परमपिता परमेश्वर से प्रार्थना की आप लोगों के जीवन में हर प्रकार की शुभता सदैव बनी रहे, आप सब स्वस्थ रहें, मनोरंजन से भरपूर रहें, प्रसन्न रहें, अपने अपने कार्यों में आप लोग रत रहें, लगा के रखें। जानकारी देना चाहेंगे कि आगामी 19 नवंबर को आप लोगों के जीवन में एक विशेष यज्ञ का आयोजन होगा। जीवन में इस प्रकार के यज्ञ में आप सम्मिलित हो सकते हैं। आप शादीशुदा हैं या आप अविवाहित हैं, दोनों स्थितियों में आप इस यज्ञ में सम्मिलित हो सकते हैं। उत्तम वर या उत्तम वधू की प्राप्ति के लिए कि आपको अच्छा लड़का मिल जाए या आपको अच्छी लड़की मिल जाए, या अगर आपका आपकी मैरिड लाइफ अच्छी चल नहीं रही है, पति पत्नी में टकराव की स्थिति है, तो भी आप इस यज्ञ में सम्मिलित हो सकते हैं। दोनों परिस्थितियां आपके लिए बेहद अनुकूल हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के कार्यक्रम की और पहले बताते हैं कि ग्रहों की स्थिति क्या है। और हाँ, अगर दिनांक 7 सितंबर को आपकी शादी की सालगिरह है तो आपके लिए भी एक उपाय बहुत खास हम लेकर के आए हैं। उस उपाय को करने के बाद जो विशेष आपको लाभ मिलेगा वो ये मिलेगा कि आप पूर्णतया हर प्रकार से अपने प्यार में ताज़े बने रहेंगे, ताजगी बनी रहेगी आपके प्यार की। तो चलिए शुरुआत करते हैं और पहले ग्रहों की स्थिति बताते हैं। सूर्य बुध सिंह राशि में है, बृहस्पति शुक्र तुला राशि में है, शनि धनु राशि में, मंगल राहु, मंगल केतु, माफ कीजिएगा, मंगल केतु मकर में है, चंद्र राहु कर्क राशि में है। यही सारे ग्रह मिलकर के निर्धारित कर देते हैं कि आपकी शिक्षा कैसी जाएगी। आइए बताते हैं। अगर दिनांक 7 सितंबर को पैदा हुए हैं तो इस वर्ष आप शिक्षा में थोड़ा सा बीच में लड़खड़ाएंगे। 18 नवंबर से 22 जनवरी तक स्वास्थ्य की वजह से आपकी शिक्षा प्रभावित होने जा रही है। कहीं पर भी अगर नई जगह पे एडमिशन आदि के लिए विचार किया था तो वह भी आप कर सकते हैं। कुछ दिक्कतें आपको शिक्षा के मामले में मित्रों की तरफ से आ सकती है, आप मिसगाइड हो सकते हैं। अगर आप 7 सितंबर को पैदा हुए हैं और शिक्षा के लिए विदेश जाने का विचार किए हैं तो अप्रैल 2019 आपके लिए सबसे माकूल होगा।
अगर आप पहले से ही कुछ विचार किए थे शिक्षा के मामले में कहीं जाने आने के लिए, तो वो भी आपका इंप्लीमेंट हो जाएगा। व्यापार थोड़ा सा उठा पटक रहेगा व्यापार में इस वर्ष। अक्टूबर में आपके डिसीजंस एकदम से अगेंस्ट हो जाएंगे। अगर आप 7 सितंबर को पैदा हुए हैं और व्यापारी हैं तो बहुत सोच समझ कर निर्णय लीजिएगा। और हाँ, साझा दिसंबर में टूट सकता है, उस पर भी आपको ध्यान देने की आवश्यकता है। व्यापार में कोई विशेष दिक्कत भी आ सकती है, पैसे की वजह से आपका पैसा ब्लॉक हो सकता है और उसकी वजह से ही आपका बिजनेस चरमरा सकता है। लोन वगैरह के लिए अगर विचार किए थे तो मैं बताना चाहूँगा आपको कि 7 सितंबर को पैदा हुए लोग इस वर्ष फरवरी मार्च में लोन पास पा जाएंगे। अगर आप 7 सितंबर को पैदा हुए हैं और व्यापार करते हैं तो विदेश से भी व्यापार को आप फैला सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर में तो भैया बम बम रहेगा आपका। सूर्य बुध का बुधादित्य योग अपने आप में ही आपको इस वर्ष फल में चमत्कार दिखाने वाला है। पश्चिम दिशा में आपकी नौकरी इंतजार कर रही है। कम से कम 20% का जंप इस वर्ष आप पा जाएंगे। कब? 18 जनवरी के बाद। सरकारी नौकरी, सरकारी नौकरी के मामले में बॉस के साथ तालमेल गड़बड़ होने जा रहा है और वो गड़बड़ होगा 22 अक्टूबर से 17 नवंबर के बीच में। उस बीच ग्रहीय स्थिति बिल्कुल भी आपके पक्ष में नहीं रहेगी। मकर संक्रांति के आसपास में जब सूर्य का मकर में प्रवेश होगा तो भी सरकारी नौकरी करने वाले 7 सितंबर को पैदा हुए लोग कुछ दिक्कत में पड़ेंगे। दाम्पत्य जीवन, मैरिड लाइफ, अगर आप 7 सितंबर को पैदा हुए हैं तो आपके दाम्पत्य जीवन में किसी अन्य का हस्तक्षेप अक्टूबर नवंबर में इंतजार कर रहा है। सावधान कर रहे हैं, डरा नहीं रहे हैं, सावधान रहिएगा जिससे पूरी तरह से आपको शुभता प्राप्त हो सके। अगर आप 7 सितंबर को पैदा हुए हैं और अभी न्यूली मैरिड कपल हैं तो एक बार जन्मांक लेकर के जरूर हमसे मिल लीजिएगा, संभाल देंगे। बीमारियां, बीमारियों के मामले में स्थिति बहुत डामाडोल रहेगी। पेट की दिक्कत बहुत परेशान करेगी।
घुटने की प्रॉब्लम परेशान करेगी, बवासीर, पाइल्स वगैरह की भी संभावनाएं बन रही हैं। तो गुप्त रोग, गुप्त शत्रु, ये इस वर्ष की देन है। उपाय क्या करना है नोट कर लीजिएगा, बता देते हैं। एक सफ़ेद कपड़ा किसी ब्राह्मण को दान कर देना है अगर आज आपका जन्मदिन है, 7 सितंबर को अगर आप पैदा हुए हैं। और 5 प्रकार के फल के रस से एक बार केवल शिवलिंग पर अभिषेक कर दीजिए, काम बन गया। अगर आपकी आज शादी की सालगिरह है 7 सितंबर को, नोट करिए उपाय क्या करना है। लाल वस्त्र किसी कुंवारी कन्या को देना है और 3 शनिवार को उड़द की खिचड़ी का दान करना है। शुक्रिया, धन्यवाद। ये प्रयोग करिए और पूरे साल कभी भी कर सकते हैं, बस एक ही बार करना है। और हाँ, एक ही बार विवाह बाधा शांति यज्ञ में आना है। नंबर डायल करें, पूरा प्रोसेस पता करें। नमस्कार, जय श्री कृष्णा, श्री राधे। के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।